हाँ तो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज से हम लोग बच्चे पढ़, बच्चों पढ़ेंगे बीए भाग दो सेकंड पेपर, ठीक है? बीए सेकंड ईयर के बच्चों के लिए डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या के पाठ्यक्रम पर आधारित रक्षा एवं स्ट्रैटेजिक अध्ययन सब्जेक्ट में बीए सेकंड ईयर के बच्चों के लिए सेकंड पेपर, जिस पेपर का नाम है राष्ट्रीय सुरक्षा। बच्चों, आपको इसमें राष्ट्रीय सुरक्षा के बारे में आपको पढ़ना है। यही आपके सेकंड पेपर का नाम है। फर्स्ट पेपर का नाम है आज़ादी के बाद की भारतीय युद्ध कला, और सेकंड पेपर में आपको पढ़ना है राष्ट्रीय सुरक्षा। तो आज आपको हम इसके पाठ्यक्रम के बारे में बताते हैं कि इसमें आपको क्या पढ़ना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये पाठ्यक्रम आपका चार यूनिटों में विभाजित है, जिसमें फर्स्ट यूनिट है सुरक्षा का परिचय और व्याख्या। इसमें बच्चों आपको पढ़ना है राष्ट्रीय शक्ति का अर्थ और सिद्धांत, और इसमें दूसरे में पढ़ना है राष्ट्र राज्य की शक्ति और राष्ट्रीय शक्ति के तत्व। राष्ट्र राज्य की शक्ति, बच्चों जैसे भारत एक राज्यों का संघ है तो छोटे-छोटे राज्य मिलकर एक राष्ट्र बनाते हैं, ठीक है। चलिए आगे पढ़ना है हमको सुरक्षा का परिचय। एक राष्ट्र की सुरक्षा के लिए किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, राष्ट्र किन की सुरक्षा की परिभाषा क्या है, परिभाषा अपने आप में पूर्ण है या अपूर्ण है, या राष्ट्र की परिभाषा में क्या हो सकता है, तो इसके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। इसकी अवधारणा क्या है। आगे हम लोग पढ़ेंगे चौथे नंबर पर क्षेत्रीय अखंडता एवं संप्रभुता एवं निकट पड़ोसी से खतरे, यानी पड़ोसी राष्ट्रों से भारत के लिए खतरा। पांचवा नंबर विप्लव प्रतिविप्लव अवधारणा एवं विस्तार। विप्लव प्रति विप्लव बच्चों वही है जैसे क्रांतिकारी युद्ध कला, न्यून तीव्रता संघर्ष जैसी स्थिति, ठीक। चलिए आगे हम लोग पढ़ेंगे, आ जाता है यूनिट दो में, ये है आंतरिक सुरक्षा। राष्ट्र के आंतरिक सुरक्षा में क्या है, व्यावहारिक विचार, विदेश संबंध, रक्षा एवं क्षेत्र सुरक्षा एवं गृह नीति, इसके बारे में हम इस पे पढ़ेंगे। दूसरा है सामूहिक सुरक्षा एवं शक्ति संतुलन। तीसरे नंबर पर पढ़ेंगे बच्चों अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद। चौथे नंबर पर बच्चों पढ़ेंगे हम हिंद महासागर में व्यापक प्रभाव और भारत की समुद्री सुरक्षा एवं विकल्प। क्योंकि हिंद महासागर में भारत चूँकि तीन तरफ से हिंद महासागर से घिरा है, इसलिए बहुत कुछ इसकी सुरक्षा व्यवस्था समुद्र पर डिपेंड है, हिंद महासागर पर निर्भर है। अब तो बच्चों आतंकवादी भी समुद्र के रास्ते आने लगे हैं। कहाँ सीमा पार कश्मीर की ओर से जा रहे थे, कहाँ संसद पर हमला करने वाले जो है वो ताज होटल में, मतलब अब जो है समुद्रिक रास्ते भी सुरक्षित नहीं हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, आ जाते हैं हम यूनिट थ्री में। यूनिट थ्री में हम लोगों को क्या पढ़ना है? भू स्ट्रैटेजी एवं भू राजनीतिक विचार। इसमें हमको पढ़ना है पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान की भू स्ट्रैटेजी क्या है और इसकी, इसका भू राजनीतिक विचार क्या है। इसी तरह चीन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे भू स्ट्रैटेजी, और इन दोनों को देखते हुए भारत के लिए हम विकल्प के बारे में पढ़ेंगे, अर्थात भारत इनसे जो है सुरक्षित कैसे रहे या इनसे किस तरह इनसे निपटे। यूनिट चार में हम लोग पढ़ेंगे बच्चों सुरक्षा भय भय से मुक्ति है तो भारतीय क्षमता, अर्थात अपनी सुरक्षा के लिए भारतीय शक्ति के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे, जैसे विज्ञान एवं तकनीकी क्षेत्र, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क्षेत्र, हथियारों के क्षेत्र में और नए नए उपकरणों के क्षेत्र में, ठीक। परमाणु शक्ति की अवधारणा, भारत की परमाणु शक्ति के बारे में पढ़ेंगे और इसके जो है सिद्धांतों के बारे में पढ़ेंगे। भारत की सैन्य शक्ति, कुल शक्ति के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये यूनिट आपका चार भागों में, अरे वो ये पेपर आपका चार भागों में विभाजित है, चार यूनिट में, जिसके अंतर्गत हम ये प्रमुख चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, बाकी अगले पार्ट से बच्चों हम लोगों का क्लास जो है डायरेक्ट चैप्टर से हम प्रारंभ करेंगे। ओके बच्चों, तब तक आराम से आप लोग पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए।